गारव पाईल देने फिर से आपका स्वागतं आज मैं शेर करूं आपके साथ फोल्ड कफी की रेसेपी गर्मी की मोशन में अक्सर बनाई जाती है कि अब और असान तरीके से फोल कोफी बनाए और गर्मी का इनजोइ करें अब में cold coffee बनारे, cold coffee बनाने के लिए मैंने ठंडा दूद लिया है, यह coffee powder है, यह चीनी है, बारिक चीनी लिये मैंने, इसे खांड भी बोला जाता है, cold coffee के लिए मैंने dairy milk चोकलेट लिया है, यह optional है, अब चाहे तो डाले, चोकलेट डाले से cold coffee स्वादिस्ट बनती है, फिरे एक milk क साइड में करते हैं, मैंने एक मिक्सी के जार लिया है, अब इसमें, सबसे पहले इसमें दूद डालते हैं, मैं दो ग्लास cold coffee बना रही हूँ, अब चाहे तो कॉन्ट्रेटी बढ़ा भी सकते हैं, दो ग्लास chilled milk, दो ग्लास cold coffee के लिए, दो चमच कोफी, अब कोई भी ब्रैंट के कोफी इस्तिमाल कर सकते हैं, अब इसमें चीनी, चाहर चमच डालते हैं, मैं बारिक चीनी ले रही हूँ, अगर आप मोटी चीनी के इस्तिमाल कर रहे हैं, तो पहले गरम पानी से पहले घोल उसके बाद यूज करें, अब मिठा कम ज्यादा रख सकते हैं, चाहर चमच डाल रहे हूँ, दो ग्लास cold coffee के लिए, अब इससे ग्राइंड कर लेते हैं, अब इसमें चोकलेट के टुकड़े डाल देते हैं, अब इसमें आइस के टुकड़े डालते हैं, अब इसको ग्राइंड कर लेते हैं, और इसको आधा से एक मिनट तक ग्राइंड करें, ताकि जहाग अच्छा आए, मैंने cold coffee को ग्राइंड कर लिया है, अब ग्लास में डालते हैं, अब cold coffee को ग्लास में डाल देते हैं, दूसरे ग्लास में डाल देते हैं, जहाग वाली cold coffee बनके रेडी होगी हमारी, इस थोड़ा सा मैंने चोकलेट को कद्दुकस कर लिया था, उपर से डाल देते हैं, कोई भी चोकलेट या फिर coffee पाउडर को भी उपर से थोड़ा सा डाल सकते हैं, cold coffee बनाने के तरीका पसंद आये तो वीडियो को like, share and subscribe करें, करें